दोस्तों एक पर फिर से स्वागत आपका नेक्जोट टेग यूट्यूब चैनल पर आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं पोको F2 के अंदर आपको क्या क्या स्पेस्टिफिक्शन देखने को मिलेंगी क्या होगी उसकी प्राइस और आपको कभी ये फोन इंडिया मार्किट में देखने को मिलेगा या फिर ये फोन कभ इंडिया में लॉंच होगा तो बात करेंगे इस वीडियो में पोको F2 के बारे यहां पर देखने को नहीं मिलेगी, आपको न्मल 60 Hz की रिफ्रेश ये वाली यहां पर स्क्रीन देखने को मिलेगी, और यहां पर जो आपको जो स्क्रीन टॉ बोडिए रेश आप ग्वारं 92% का होने वाले इसका रीजन ही है, कि इसमें आपको अब की बार पूप अप सेलफी तो अब बात करें यहाँ पर अभी इसकी बोडी या फिर डिजाइन के बामले में तो यहाँ पर जो यह फोन है अभी आपको गिलास बोडी के संगाएगा और साथ में जो है आपको यहाँ पर गुरिला गलास 5 का प्रोटेक्शन भी देखने को मिलेगा बैक साइड में और फ् प्रोटेक्श का प्रोटेक्शन और यहां की पर्फॉमेंस की प्रोटेसर की जिढ़ जीजादा तगडी है और अगर हम आइप नहीं इस ही प्रीड आपकी जो है काफी ज़ादा तगड़ी वने वाले इस phone की और साथ ही साथ यहां पे आपको वैपर आइस चैंबर देखने को मिलेगा इस phone के अंदर जो कि आपके गेमिंग को एनांस करेगा इसका मतलब कि जो आपको प्रोसेसर है जादा heat यहां पर नहीं होगा और आपका जो फोन है यहां पर जब आप गेम खेरेंगे एक्स्ट्रीम एफ फेस भी ले पाएंगे और साथ यहां पर आपका फोन है वह heat नहीं करेगा तो इसके लिए आपको यह cooling technology दी गहीं है यहां पर इस phone के अंदर और दोस्तों बात करें इस phone की camera performance के बारे में तो यहां पर आपको 64 MP का एक quad camera देखने को मिलेगा जिसमें कि आपको जो primary sensor होगा sony का mx686 जो कि काफी अच्छा जो है यहां पर आपको camera performance प्रवाइड कराएगा और साथ में आपको 12 MP का ultra wide lens देखने को मिलेगा 5 MP का macro lens देखने को मिलेगा 2 MP का depth sensing sensor यहां पर portrait lens यहां पर आपको देखने को और आपको POCO F2 में भी जो हैं दो एडिशन देखने को मिल सकते होगा POCO F2 नर्मल और एक होगा POCO F2 Zoom Edition यहां पर आपको zoom edition में एक अंतर मिलेगा camera department में कि आपको यहां पर macro lens की जगे 8 MP के टेली photo lens देखने को मिलेगा जिसमें आप optic 3 एक zoom तक यहां पर कर पाएंगे तो काफ 20 MP का एक selfie camera देखने को मिलेगा जो की pop-up selfie होने वाला है और बात करें यहां पर POCO F2 बैटरी के बारे में तो बैटरी आपको 4700 damage की यहां पर देखने को मिलेगी और साथ में आपको 33 Watt पर फास्ट चार्जिंग का support भी देखने को मिलेगा और यहां पर जो है आपका जो फोन है विदिन वन आवर यहां पर 55-60 मिनट में आपका जो फोन है 0-100% फुल चार्ज हो जाएगा और उस तो बात करें हैं पोक F2 के वेरियंट के बारे में तो यहां पर जो आपको तीन वेरियंट देखने को मिलेंगी एक होगा 6128 का एक होगा 81256 का और यहां पर जो आपको 6 8256 का है उसकी प्राइस आपको 37,000 देखने को मिलेगी और जो 8128 वाला जो वेरियंट है उसकी प्राइस आपको 34,000 देखने को मिलेगी और यहां पर जो आपको 6128 वाला जो वेरियंट है उसमें आपको UFS 2.1 की फासरेज देखने को मिलेगी जबकि आपको जो है 8128 और 825 वाले variant के अंदर UFS 3.1 की fast storage देखने को मिलेगी तो यह थोड़ा सा अंतर है यहाँ पर आपको तीन वही वरियंट के अंदर और यहाँ पर जो पोको F2 जूम एडिशन यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा उसमें भी आपको दो एडिशन देखने को मिलेगे एक होगा 8228 का ह एक होगा 8256 का और उसमें भी आपको UFS 3.1 की फास्स देखने को मिलेगी और मैं आपको अंतर बताई चुका हूँ Poco F2 और Poco F2 जूम एडिशन में की आपको जो है यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ एक टेली फोटो लेंस का अंतर मिलेगा कैमरे के अंदर बाकी जो है सारी स्पेसिफिकेशन यहाँ पे जो है सेम आपको देखने को मिलेगी और जो इसके बेस वेनिट की प्राइस है आपको राउं 38,000 यहाँ पे देखने को मिलेगी और दोस्तों बात करें पोको एफटो की लॉंच डेट के बारे में तो यह फोन जो है 25 अप्रायल को इंडिया में लॉंच होगा यह ठोड़ी बहुत शिफ्ट हो सकते है कोरोना की वज़े से क्योंकि यह सारी चीज़े जो है अफेक्ट हो रही है कोरोना वाइरस की वज़े से तो दो दोस्तों यह झाल